पुर्णिया के सांसद कब क्या बोलते हैं ये वही समझें मैं नहीं बता से काम है वो तो बोलते हैं कि हम 24 गंटा में कौन गुरूप को ही समाप्त कर देंगे तब पता नहीं कि इनका कौन सा गुरूप है हम नहीं जाने और हमको लगता है कि पूरे दुनिया को बड़े बड़ाता है लोग त्राहिमाम दुख से प्ताहिमाम करते हैं उस समय तेस्वी आदर जी दुबई घुमते हैं विदेश घुमते हैं जब बिदान सभा चलता है तो वो विदेश घुमते हैं तो बिहार की जंता इतना बेवकुफ नहीं है कि ऐसे नेता को इज्जद देने नमस्कार अब फशलुक बिहार देख रहे हैं और मैं हुआ विशेक रंजन केंद्रिय मंत्री गिर्याज शेंग का हिंदू सभिमान यात्रा निकलने वाला है इसको लेकर देखिए कि बिजेपी के परदेश अध्यक्त सर राजेस्वेव भूमिसुधार मंत्री दिलिव जस जवाल से मीडिया ने अज सवाल किये हैं कि गिर्श शेंग यात्रा निकलने वाले हैं हिंदू को एक जूट करने के लेकर देखिए कि इस सवाल को लेकर उन्होंने इससे अपना पला जहार लिया है इसके साथ ही बता दे कि दिलिव जस वाल ने कहा है कि बीजेपी जो है लेकर चलने वाली पार्टी इसके साथ सब का विकास करने वाली पार्टी है तो देखिए एक तरब यहां पर केंद्रिय मंत्री गिराज शिंग हिंडू को एक जुट करने की बात कर रहे हैं और इसको लेकर बता दे कि अक्टूबर महिने में ही यात्रा निकालने वाले हैं यारी कि अक्टूबर महिने से यात्रा की सुरुवात हो जाएगी और जिसको लेकर देखिए कि मीडिया के द्वारा जा सवाल किया गया क्या गिरिराज शिंग जिस परकार तो यात्रा निकालने हैं तो उससे जो है दिलि जस्वाल ने नेता पर्तिबक्स तेश्वी आदब लालू परसादी आदब और पप्पु आदब पर भी निसाना साधा है कई सारी बाते कहिए पहले आप पोस्तुनिए मजबूती के साथ चारो सीट पर चुनाव लड़े गी और जनता का आशिरबाद मद्दाता का आशिरबाद लिएगी जरकंड में कितनी सीट पर लड़ेंगे एंडिये का समझोता हो चुका है सही समय पर ब्रेस को बता देगे रामगर जो है सरे का व्यद किला की तरह रहा है विपक्ष का क्या उसको भेट पाएंगे आप लोग इमामगन छोर के सभी विपक्ष का ही सीट है लेकिन आपने हरियाना चुनाव में देखा जनता का मिजाज बदल गाए है जनता इस बात को समझ रही है कि इंडी गटबंधन के जो राजकुमार है राहुल गांदी जी हिंदुस्तान का भारत का नमक खाते हूं और विदेश में जाकर भारत अपने ही देश के खिलाब बोलते है यहाँ की जनता इसको कोई पसंद नहीं करेगे इस बात को कि इस देश का जो खाना खाए नमक खाए वो इस देश की बुराई करे और इसका जवाब हर्याना में मिला है धीरे धीरे करके सब जगह यह जवाब मिलने वाला है करने वाला कभी पहले बोलता नहीं है जो बादल गरस्ता है वो बरस्ता नहीं है हाँ पिपक्स के नेता जो यात्रा पर निकल रहे है जब बिहार में बाढ़ आता है लोग तराहिमाम दुख से तराहिमाम करते हैं उस समय तेस्वी आदव जी दुबई घूमते हैं विदेश घूमते हैं जब बिदान सभा चलता है तो वो बिदेश घूमते हैं तो बिहार की जंता इतना बेवकुफ नहीं है कि ऐसे नेता को इज्जद देने वाला है जो आदमी बाड के समय भाग जाए और बाड जब अब समाप्त हो गया विचारे कष्ट में है तो अब डफली बजाने के ले जाएंगे तो डफली बजाने वाले जात पात का ही राजनिती करके नेतागिरी कर रहा है या फिर पिता जी के नाम पर राजनिती हो रहा है अपने क्या है उनका कुछ है क्या अब मैं इस पर कुछ बता नहीं सकता हूँ कि कौन सा यात्रा और कैसा यात्रा है लेकिन ये जरूर बोलूँगा कि भारतिय दंता पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है जो सबका साथ सबका विकास सबका परियास और इस देश को आगे बढ़ाने का काम करती है पुर्णिया के सांसद कब क्या बोलते हैं ये वही समझे मैं नहीं बता से काम है वो तो बोलते हैं कि हम 24 गंटा में कौन गूरूप को ही समाप्त कर देंगे अब पता नहीं कि इनका कौन सा गूरूप है हम नहीं जांते हैं आप तो बड़ा अच्छा है भारत सरकार को और हमको लगता है कि पूरे दुनिया को बरे बरे कंट्री को इनको पुरियां के सांसर को अपना ये ले लेना चाहिए सेना में भड़ती कि ऐसा अपनी काहिद जोगा था इस देश में जो कि 24 घंटा में अपरादे खतम कर देगा जन्तादाल उनाइटेट जो है एंडिये के साथ है बिहार में शरकार चल रही है जारखंड में होने वाले चुनाओं को लेकर उन्होंने अपना सीटलिस जारी कर दिया कि इतने सीटों कर चुनाओं लड़ेंगे और फैसला होता है और फैसला के बाद ही रिजल्ट आता है सर आप और जदीर इंडिये में अब भाव ही पिलक्रेश एक दम एंडिये सकता है उसका सब फैसला हो चुका है सही समय पर आपको बताने के अब लीजिए इस सब सवाल जो है इस देश को बरबाद करने में ना आप भी अपना कही वास्कुगरवर हो तो घर लगवा लिए तो आपने सुना क्या कुछ कहना था दिलिप जस्वाल का जिस परकार थे उन्होंने आज प्रेश वार्ता बुलाई वही थी और देखें कि मीडिया के कई शारे शवाल थे जहां पर बता दे कि लोरेस भिस नव में ले ले और अपने सेना का कमांडर बना दे इसके साथ साथ उन्होंने बहुत सारी बाते कही है बनने फर्क लिक बिहार के साथ आगे भी खबरों के लिए तब तक के लिए नमस्कार